हेलो दोस्तों तो आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी के कोफ्ते। तो मैंने सोचा इसकी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँ। गोभी को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है और फिर इसे गर्म पानी में डाल दिया है ताकि इसके जो कीटाणु हैं वो चले जाएँ और जो मतलब हमारी गोभी अच्छे से साफ़ हो जाए और हल्का सा नमक भी डाल दिया। फिर मैंने प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को ले लिया है और टमाटरों को भी अच्छे से काट लिया है और इन सबको मिलाकर मैंने एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। और आप चाहें तो अलग अलग भी पेस्ट बना सकते हैं, बट मैंने एक साथ ही टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है, फ़ाइन पेस्ट। ये देखिए, ये है मेरा फ़ाइन पेस्ट। और इतनी देर में मेरी गोभी भी अच्छे से बॉयल हो गई हैं, मतलब बहुत अच्छे से, बहुत नहीं पक गई है लेकिन हाँ हाफ़ बॉयल हो गई और मैंने इन्हें छान लिया है। ये देखिए, आप भी ऐसे ही करिएगा, छान लीजिए। और फिर मैंने इन्हें थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया है ताकि ये अच्छे से हो जाए। और एक बार ठंडे पानी से इन्हें वॉश कर लिया। उसके बाद मैंने इसे ग्राइंडर में या चॉपिंग बोर्ड में, आप चाहें तो ग्राइंड भी कर सकते हैं, मैंने चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लिया है। बहुत महीन नहीं करना है, मतलब चॉपर में करेंगे ना तो बहुत अच्छे से हो जाएगा। और फिर प्याज को भी मैंने खूब फाइन चॉप कर लिया है चॉपर की मदद से। और फिर मैंने उस मिक्सचर में मिलाई हल्दी, सब्जी मसाला, धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च और फिर मैंने मिलाया थोड़ा सा कॉर्नस्टार्च ताकि कुरकुरापन रहे। और उसके बाद मैंने दो चम्मच मिलाया है बेसन। आप चाहें तो मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं मैदा प्रेफर नहीं करूँगी क्योंकि मैदा सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, इसलिए मैं बेसन ही मिलाती हूँ। और इन सबको खूब अच्छे से मिला लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालिएगा क्योंकि गोभी का अपना मॉइस्चर होता है, उसमें नमक वगैरह डालेंगे तो वो अपने आप मॉइस्चर छोड़ेगा और हम खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि उसकी गोलियाँ बने। और उसके बाद ये सरप्राइज़ है पालक। पालक को मैंने बॉईल कर लिया है अच्छे से धोकर और फिर उसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। जब वो ठंडी हो गई है तो मैंने उसका पेस्ट बना लिया है। ये सीक्रेट है, मैं आपको बाद में बताऊंगी कहाँ यूज़ करना है। फिर मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल लिया, जब वो बॉयल गर्म हो गया तो मैंने उसमें डाला जो गोभी है उसके बॉल्स बनाकर अच्छे से उनको फ्राई कर लिया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल या घी वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मेरे यहाँ मस्टर्ड ऑयल सब ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उसका स्वाद सबको अच्छा लगता है और सेहत के लिए भी वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो उसके बाद ये देखिए मेरे बॉल्स अच्छे से फ्राई हो गए हैं। मैं देखिए बढ़िया से फ्राई हो रहे हैं एकदम गोल्डन।
और बढ़िया अच्छे भी लग रहे हैं। आप चाहे तो हरी चटनी, मीठी चटनी के साथ इन्हें ऐसे ही भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है स्नैक्स के रूप में। ये देखिए मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं। अब मैंने उसी तेल में, गरम तेल में जीरा डाला है और कड़कने लगा। फिर मैंने थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला, छोटी इलायची, लौंग, दो हरी मिर्च, तेज पत्ता डाला है और उसके बाद उस प्याज, लहसुन, अदरक और टमाटर के पेस्ट को डालकर अच्छे से भून लिया है। जब हमारा ये पेस्ट ऑयल हल्का सा छोड़ने लगेगा, तब मैं इसमें डालूँगी सूखे मसाले, हल्दी, धनिया, सब्ज़ी मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च और हल्का सा गरम मसाला और इन सबको डालकर खूब अच्छे से भून लूँगी तब तक जब तक कि ये हमारे थोड़ा सा ऑयल ना छोड़े। ये देखिए ऑयल छोड़ने लगा। अब मैं यहाँ पर एक सीक्रेट बताऊँगी। मैं इस ग्रेवी में डालूँगी पालक का पेस्ट। जी हाँ, मैं इस ग्रेवी में पालक का पेस्ट डाल रही हूँ। इससे हमारी ग्रेवी इतनी टेस्टी बनेगी ना कि मैं क्या बताऊँ। एक बार गाइस प्लीज़ आप लोग इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा गोभी के कोफ्ते में। उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे आप लोग। और इसमें मैंने फिर डाला है सॉल्ट और थोड़ी सी मलाई जो मैं रखती हूँ अपने घर में फ्रिज में निकाल कर ताज़ी मलाई। और ये देखिए पूरा मसाला भुन गया। और उसके बाद मैंने डाला उसमें थोड़ा पानी जितना मुझे चाहिए गाढ़ा, चावल, रोटी, चपाती जिसके साथ आप खाना चाहें। और उसके बाद जब ये मेरा बैटर या मेरी ग्रेवी जो अच्छे से खौलने लगेगी तब मैं इसको ढक दूँगी ताकि ये अच्छे से खौल जाए और इसमें आए। फिर जब ये खौलने लगेगी तो मैं अपने बॉल्स, गोभी के जो मैंने बॉल्स बना के रखे हैं उन्हें डालूँगी। और ये देखिए डिलीशियस मेरे कोफ्ते तैयार हो गए हैं, अच्छे से बलक आने लगेंगे। फिर मैंने हरे धनिया से गार्निश कर लिया। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Okay bye.